तो आज हम पढ़ने वाले हैं Array एंड Vector में क्या डिफरेंस है या Array एंड Vector होता क्या है। तो यहाँ पास हमारा DATA TYPES दिया हुआ है। तो इस DATA TYPES में देखिए, एक होता है प्राइमेटिव DATA TYPES और होता है non primitive data types. Non primitive data types के अंदर आता है लीनियर एंड नॉन लीनियर, और नॉन लीनियर के अंदर ट्री एंड ग्राफ आ जाता है, और लीनियर के अंदर आता है स्टैटिक्स एंड डायनेमिक, और डायनेमिक के अंदर लिंक लिस्ट स्टैक एंड क्यू आता है, और स्टैटिक्स के अंदर आता है Array. सो Array की डेफिनेशन ये है, Array एक प्राइमेटिव, ठीक है, Array क्या एक प्राइमेटिव डेटा स्ट्रक्चर है, ठीक है, Array क्या है, एक प्राइमेटिव डेटा स्ट्रक्चर है, जिसके और क्या है, Array एक लीनियर डेटा स्ट्रक्चर है। Array एक प्राइमेटिव, Array क्या है, प्राइमेटिव डेटा स्ट्रक्चर है, और Array एक लीनियर डेटा स्ट्रक्चर है। सो पहली डेफिनेशन में हम ये बोल सकते हैं। सेकंड हम ये बोल सकते हैं Array एक स्मॉलेस्ट ग्रुप होता है डेटा का, जिसको स्टोर किया जाता है ओनली सेम टाइप के डेटा में, ठीक है। सो हम इसको स्क्रॉल करते हैं तो ये एक एग्जाम्पल है Array का, जहाँ पर कुछ नंबर को Array के फॉर्म में स्टोर किया गया है। तो जो Array की इंडेक्स होती है, ठीक है, वो हमेशा जीरो से स्टार्ट होती है और पहला एलिमेंट हमेशा जीरो हुई, जीरो ही काउंट किया जाता है, जीरो नहीं होता लेकिन जीरो से काउंट किया जाता है। Zero one two three four five six seven eight, already ये नाइन है, लेकिन इसकी इंडेक्स को कैसे गिनेंगे, एट, ठीक है। इसका फर्स्ट एलिमेंट जीरो होगा और जो Array की लेंथ है वो टोटल कितनी है इसमें, नाइन्थ है। अब बात करते हैं Vector होता क्या है। Vector एक sequence element of data types होता है, मतलब सीक्वेंसली Array एलिमेंट होते हैं, डेटा होते हैं, उसको सीक्वेंसली स्टोर किया जाता है, ठीक है, क्रम से। और ये डायनेमिक होता है। डायनेमिक का मतलब ये जो Array होती है स्टैटिक्स होता है, हम इसकी लेंथ को इंक्रीज नहीं कर सकते। यदि इसकी लेंथ हमारी नाइन्थ है तो इसको हम टेंथ नहीं कर सकते, लेकिन Vector में ये कंडीशन नहीं होती, हम श्रिंक कर सकते हैं, यानी उस लेंथ को हम फैला सकते हैं यूजर के अकॉर्डिंग। तो ये थोड़ा सा फायदा हो जाता है Vector में कि Vector की लेंथ है वो घटाई जा सकती है, बढ़ाई जा सकती है यूजर के अनुसार। लेकिन Array में हम पहले लेंथ लेते हैं कि लेंथ हमारी नाइन्थ है, फिर डेटा को स्टोर किया जाता है। सो, अब इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात कर लेते हैं। जो Array होता है ना, उसकी इंडेक्स हमेशा जीरो से स्टार्ट होती है, तो ऑलरेडी आपको पता है, मैंने ऊपर बता दिया था। Array में कोई भी क्लासेस नहीं होती, लेकिन Vector में क्लासेस होती हैं, ठीक है। Array में रैपर क्लासेस का यूज नहीं किया जा सकता क्योंकि उसमें तो क्लास ही नहीं होती है, लेकिन यहाँ पर क्लास होती है, इसलिए यहाँ पर हम रैपर क्लासेस का उपयोग कर सकते हैं। अब रैपर क्लासेस क्या होती है इस पर आप ज़्यादा ध्यान मत दीजिए, मैं नेक्स्ट आने वाले वीडियो पे इसको क्लियर कर दूंगा। Array एक असिंक्रोनाइजेशन होता है और Vector क्या होता है, सिंक्रोनाइजेशन होता है। Array होमोजीनियस होता है और Vector हाइपोजीनियस होता है, ठीक है।
Array का, Array में लेगेसी क्लासेस का यूज नहीं होता और यहाँ पर लेगेसी क्लासेस का उपयोग किया जाता है। Array स्टैटिक्स मेमोरी लोकेशन होती है और Vector डायनेमिक मेमोरी लोकेशन होते हैं। स्टैटिक्स का मतलब है हम इसकी लेंथ को इंक्रीज नहीं कर सकते और डायनेमिक का मतलब है आप उसकी मेमोरी की लेंथ को आप इंक्रीज कर सकते हो या डिक्रीज कर सकते हो, ठीक है। Array क्या होता है? Array प्राइमेटिव डेटा स्ट्रक्चर होता है और vector non primitive data structure होता है। Array में मेथड को प्रो, नहीं प्रोवाइड किया जा सकता ऐड एंड रिमूव करने के लिए, उसकी लेंथ है उसको ऐड या रिमूव करने के लिए कोई मेथड नहीं होता। लेकिन हम Vector में तो उसकी लेंथ ऐड भी कर सकते हैं या रिमूव भी कर सकते हैं, ठीक है। इसलिए प्राइमेटिव डेटा स्ट्रक्चर होता है, इसमें हम इसकी लेंथ को इंक्रीज या डिक्रीज भी कर सकते हैं। Array की लेंथ फिक्स होती है लेकिन Vector की लेंथ फिक्स नहीं होती है। अब मैं आपको बताता हूँ, Array एक नॉन प्राइमेटिव डेटा है लेकिन जो Vector है वो यहाँ आता है। ये यहाँ पर एक Vector की कॉलम बननी चाहिए थी जो नहीं बनी, यहाँ पर Vector आ जाता है, ठीक है। तो ये सिंपल सा डिफरेंस था Vector एंड Array में। अब नेक्स्ट वीडियो होगा अपना Array के टाइप्स के कौन कौन से टाइप्स होते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।